नमस्कार, मैं हूँ प्रज्ञा। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Nitish Cabinet की बैठक में 14 एजेंडों पर लगी मुहर। राज्य के छिहत्तर ग्रामीण सड़कों का होगा निर्माण। बिहार पुलिस ने साइबर अपराधियों और जातीय उन्माद फैलाने वालों को दी सलाह। सरकारी स्कूलों से काट दिए गए पाँच लाख चालीस हजार बच्चों के नाम। Shubman Gill के बैकअप के तौर पर इन खिलाड़ी को टीम में किया जा सकता है शामिल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Nitish Cabinet की बैठक में 14 एजेंडों पर लगी मुहर। आज बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा विभिन्न विभागों से जुड़े कुल 14 एजेंडों पर मुहर लगाए गए हैं, जिसमें बक्सर के राजपुर अंचल के तत्कालीन अंचल अधिकारी Rakesh Kumar को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ पकड़े जाने के फलस्वरूप सेवा से बर्खास्त कर दिया गया। इसके अलावा बिहार राजस्व कर्मचारी संवर्ग संशोधन नियमावली 2023 के गठन की स्वीकृति दी गई है। निर्वाचन कार्य के दौरान चुनावकर्मी, सुरक्षाकर्मी की मृत्यु या अस्थायी अपंगता की स्थिति में दिए जाने वाले अनुग्रह अनुदान को स्वीकृति दी गई है। बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय पटना के प्रथम परिनियम की स्वीकृति दी गई है। बिहार के सभी आठ केंद्रीय कारा में संविदा पर एक एक मनोचिकित्सक का पद सृजित किया गया है। विज्ञान प्राविधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के संयुक्त सचिव Gajendra Prasad Mishra की सेवानिवृत्ति के बाद इस पद पर अगले दो वर्षों के लिए संविदा पर नियोजन की स्वीकृति दी गई है। बिहार मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण नियमावली 2023 के अधिसूचित प्रारूप के संगत प्रावधानों के आलोक में गठित किए जाने वाले प्रमंडल स्तरीय मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के सात पद, अपर जिला परिवहन पर पदाधिकारी के सात पद, उच्च वर्गीय लिपि के सात पद, निम्न वर्गीय लिपि के सात पद एवं आशु लिपि के सात पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा भी कई अन्य एजेंडों पर मुहर लगाई गई। राज्य के छिहत्तर ग्रामीण सड़कों का होगा निर्माण। ग्रामीण कार्य विभाग के द्वारा बिहार के विभिन्न जिलों में 116 करोड़ 88 लाख रुपए की लागत से छिहत्तर ग्रामीण सड़कों के निर्माण को लेकर प्रशासनिक मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि विभागीय अधिकारी के अनुसार चार करोड़ अड़तालीस लाख रुपए की लागत से कटिहार में शून्य दशमलव पाँच सात शून्य किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाएगा। तो वहीं इसके अलावा कटिहार के बारसोई में उनचास लाख रुपए की लागत से शून्य दशमलव चार शून्य किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाएगा। बांका प्रमंडल एक में दो करोड़ इक्यासी लाख रुपए की लागत से दो दशमलव तीन पाँच शून्य किलोमीटर लंबाई की नौ सड़कों का निर्माण किया जाएगा। बांका में ही प्रमंडल दो में अड़तालीस करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की लागत से सैंतीस दशमलव नौ पाँच किलोमीटर लंबाई के बत्तीस सड़कों का निर्माण किया जाएगा। इसके साथ ही कई अन्य जिले भी हैं जहां सड़कों का निर्माण किया जाना है। बिहार पुलिस ने साइबर अपराधियों और जातीय उन्माद फैलाने वालों को दी सलाह। एक तरफ जहां राज्य में साइबर अपराध से जुड़े मामलों में बढ़ोतरी हो रही है, तो वहीं दूसरी ओर इन पर नकेल कसने के लिए पुलिस के द्वारा लगातार कोशिश की जा रही है। इसी कड़ी में अब अपर पुलिस महानिदेशक मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा साइबर अपराधियों और जातीय उन्माद फैलाने वालों को सलाह देते हुए कहा गया है कि ईओयू और जिला पुलिस के द्वारा ऐसे लोगों के विरुद्ध लगातार कार्रवाई की जा रही है, इसलिए इन कार्यों में संलग्न लोग अपनी ऊर्जा और अधूरे स्किल का इस्तेमाल खेल कूद गतिविधियों या पुलिस मिलिट्री में शामिल होकर लगाएं। इसके उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी और देश प्रदेश का नाम भी रोशन होगा। उन्होंने कहा कि धर्म या किसी अन्य नाम पर उन्माद फैलाने वालों तत्वों के विरुद्ध बिहार पुलिस के द्वारा कड़ी कार्रवाई की जाएगी। सोशल मीडिया सहित अन्य माध्यमों पर 24 घंटे कड़ी नजर रखी जा रही। ऐसे में अगर किसी प्रकार के आपत्तिजनक कंटेंट देखे जाते हैं तो उनके खिलाफ आईटी एक्ट व आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज करते हुए कार्रवाई की जाएगी। जानिए नए शिक्षकों को कितनी मिलेगी सैलरी। बहुत जल्द ही बिहार में होने वाली उनहत्तर हजार छह सौ बिरानवे शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा अधियाचना भेजी जाएगी। इसको लेकर पिछले दिनों शिक्षा विभाग के अपर सचिव के के पाठक के तरफ से रोस्टर क्लियर कर रिपोर्ट सौंपने को कहा गया था, जो अब पूरा कर लिया गया है। बता दें कि विभाग के द्वारा इन शिक्षकों के वेतनमान भी तय कर लिए गए हैं, जिसका आदेश भी जारी कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत मध्य विद्यालय के शिक्षकों का कुल वेतन उनचास हजार पचास होगा, जिनमें पेंशन आदि काटकर हाथ में पैंतालीस हजार एक सौ तीस रुपए मिलेंगे। इसी प्रकार माध्यमिक शिक्षकों का कुल वेतन तिरपन हजार नौ सौ सत्तर रुपए होगा, जबकि हाथ में उनचास हजार छह सौ तीस रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा उच्च माध्यमिक शिक्षकों का कुल वेतन पचपन हजार छह सौ दस और हाथ में इक्यावन हजार एक सौ तीस रुपए मिलेंगे। बता दें कि इन शिक्षकों का मूल वेतन क्रमशः अट्ठाईस हजार, इकतीस हजार और बत्तीस हजार होगा। बयालीस प्रतिशत महंगाई भत्ता के अलावा एच आर ए आदि जाएंगे। बिहार सिपाही भर्ती Paper leak मामले में पुलिस का बड़ा खुलासा। एक अक्टूबर को आयोजित हुई बिहार सिपाही भर्ती Paper leak मामले में पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर जेल भेजे गए सिपाही कमलेश कुमार के मोबाइल से आंसर की भेजने वाले तीन लोगों की पहचान की गई है। बता दें कि इन तीन आरोपियों में से दो आरोपी नालंदा के तो वहीं तीसरा आरोपी दरभंगा का रहने वाला है। वहीं इनमें से दो सरकारी कर्मी है तो एक निजी कंपनी में काम करता है। पुलिस के द्वारा तीनों आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए दबिश की गई थी, लेकिन वे मिल नहीं पाते। ऐसे में आज इस केस को आर्थिक अपराध इकाई को ट्रांसफर किया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो पुलिस अपनी जांच जारी रखेगी, लेकिन जांच की रिपोर्ट ईओयू को दी जाएगी। बागमती बूढ़ी गंडक को जोड़ने की कवायद शुरू। जल संसाधन विभाग के विशेषज्ञ के द्वारा बागमती बूढ़ी गंडक को जोड़ने की कवायद शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसको लेकर एजेंसियों को आमंत्रित किया गया है। ऐसे में इस काम को अगले डेढ़ वर्षों तक पूरा कर लिया जाएगा। बता दें कि इस परियोजना को राज्य सरकार के द्वारा अपने संसाधनों से पूरा किया जाएगा, जिसके तहत इकसठ किलोमीटर लंबी शांतिधार बागमती बूढ़ी गंडक नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा। मालूम हो कि इस परियोजना पर एक सौ चौदह दशमलव छह नौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इससे समस्तीपुर व दरभंगा के साथ साथ इसके आसपास के जिलों के क्षेत्रों को भी सीधा लाभ होगा। बता दें कि इससे जिन प्रखंडों को सीधा लाभ मिलेगा उनमें समस्तीपुर जिले में कल्याणपुर, वारिसनगर, खानपुर, शिवाजीनगर, रोसड़ा व सिंघिया है, तो वहीं दरभंगा जिले में हायाघाट, बहेरी व हनुमान नगर शामिल है। बिहार में Dengue के मामलों में हो रही बढ़ोतरी। बिहार में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। प्रदेश में अब तक Dengue के कुल ज्ञात मामलों की संख्या आठ हजार आठ सौ चौसठ हो गई है, जिसमें से अकेले बिहार की राजधानी पटना में Dengue मरीजों की संख्या तीन हजार उनतीस है। वहीं पटना के अलावा भागलपुर, सारण, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुंगेर, वैशाली भी Dengue से प्रभावित है। मालूम हो कि Dengue को लेकर पटना में Dengue नियंत्रण कक्ष भी बनाया गया है, जो 24 घंटे मरीजों की सहायता के लिए उपलब्ध है। बता दें कि Dengue कंट्रोल रूम का हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो दो नौ पाँच एक नौ छह चार है, जिसे स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किया गया है। इस नंबर पर संपर्क कर लोग अस्पतालों में उपलब्ध बेड से लेकर ब्लड बैंकों में प्लेटलेट्स की उपलब्धता के बारे में भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सरकारी स्कूलों से काट दिए गए पांच लाख चालीस हजार बच्चों के नाम। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश के बाद अब तक राज्य के सरकारी स्कूलों से प्रारंभिक से लेकर माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ने वाले पांच लाख उनतालीस हजार चार सौ छियासठ छात्र छात्राओं के नामांकन को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि सभी वे छात्र हैं जो विद्यालय में नामांकन के बावजूद बिना सूचना के लगातार गैर हाजिर होते थे। बता दें कि इन पांच लाख चालीस हजार बच्चों में से पहली कक्षा के इकतीस हजार पाँच सौ सड़सठ, दूसरी कक्षा के उनचास हजार दो सौ चौदह, तीसरी कक्षा के सड़सठ हजार दो सौ चौरानवे, चौथी कक्षा के चौहत्तर हजार तीन सौ चौरानवे, पांचवी कक्षा के बहत्तर हजार आठ सौ बत्तीस, छठी कक्षा के तिरसठ हजार छह सौ छियासठ, सातवीं कक्षा के साठ हजार तीन सौ चौवन, आठवीं कक्षा के अंठावन हजार पाँच सौ तिरसठ, नौवीं कक्षा के चार हजार नौ सौ चौंतीस, ग्यारहवीं कक्षा के तीन हजार सात सौ पैंसठ और बारहवीं कक्षा के दो हजार एक सौ अंठानवे विद्यार्थी शामिल हैं। मुखिया जी अब नहीं कर सकेंगे ये काम। अब राज्य में मुखिया जी किसी भी कार्य को अपनी मर्जी से आवंटित नहीं कर पाएंगे। बता दें कि त्रिस्तरीय ग्राम पंचायतों द्वारा कराए जाने वाले सारे कामों के लिए टेंडर जारी किया जाएगा और जो सबसे कम पैसों में काम कराएगा उन्हें इसकी जिम्मेदारी मिलेगी। मालूम हो कि इसको लेकर पंचायती राज विभाग के द्वारा कार्य कोड बना लिया गया है और इस पर वित्त विभाग की सहमति भी मिल चुकी है और अब बहुत जल्द ही इस पर कैबिनेट की बैठक में मुहर भी लगा दी जाएगी, जिसके बाद इसे राज्य में लागू कर दिया जाएगा। बता दें कि इस नियम के लागू हो जाने के बाद कोई भी जनप्रतिनिधि अपने मन से काम नहीं कर पाएंगे। मालूम हो कि वर्तमान में सारे कार्य विभागीय अनुमति के आधार पर किया जाता है। इसमें सरकारी कर्मी एजेंसी के रूप में नामित होते हैं। इसमें टेंडर की बाध्यता नहीं होती है। मुजफ्फरपुर में शव फेंके जाने का मामला पहुंचा हाईकोर्ट। पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन एवं जस्टिस राजीव रॉय की खंडपीठ के द्वारा महाधिवक्ता पीके शाही एवं केंद्र सरकार की ओर से additional solicitor general doctor K N Singh की उपस्थिति में मुजफ्फरपुर पुलिस सड़क दुर्घटना में मरे एक शख्स के शव को बगैर अस्पताल पहुंचाए नदी में फेंक दिए जाने के मामले पर स्वतः संज्ञान लेते हुए सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को यह दिशा निर्देश दिया गया है कि इस मामले को संवेदनशील बनाते हुए तमाम कदम उठाने चाहिए। वहीं महाधिवक्ता पीके शाही के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि इस मामले पर सरकार द्वारा संज्ञान लिया जा चुका है और दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है।
बिहार में आईफोन के लिए युवक ने खुद रची अपने अपहरण की कहानी। बिहार के नालंदा के कतरी सराय थाना इलाके के बहादुरगंज गांव के एक 23 साल के युवक अमित कुमार के द्वारा आईफोन के लिए खुद के अपहरण की साजिश रच ली गई। हालांकि पुलिस के द्वारा अपहरण का मामला दर्ज होने के बाद लड़के को सही सलामत बरामद कर लिया गया है। बता दें कि आईफोन के लिए युवक ने अपने घर पर कॉल कर फिरौती की मांग की थी। वह अपने दोस्त के यहाँ छुपकर बैठा था। वहीं युवक के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार उसके माता पिता से पैसे ठगने के लिए ऐसा कदम उठाया था और मोबाइल फोन से व्हाट्सएप के माध्यम से कॉलिंग कर फिरौती से रूप में अस्सी हजार रुपए की मांग की थी। मालूम हो कि इस बात की जानकारी राजगीर डीएसपी के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी गई है। थावे मंदिर दर्शन करने पहुंचे एक्टर यश कुमार, भोजपुरी एल्बमों के गाने को लेकर कहा ये। भोजपुरी एक्टर यश कुमार अपनी नई फिल्म के लोकेशन को देखने के लिए गोपालगंज पहुंचे, जहां उन्होंने थावे मंदिर में भी दर्शन किया। इसी दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए भोजपुरी एल्बमों में गाना को लेकर कहा कि भोजपुरी फिल्मों और गानों को लेकर कहा जाता है कि इसमें इतनी अश्लीलता होती है कि सामान्य दर्शक इससे दूर रहना ही पसंद करता है, जिसके कारण भोजपुरी फिल्म पिछले दो दशक में उतना आगे नहीं बढ़ सकी जैसा कि दूसरे भाषाओं की फिल्में। लेकिन भोजपुरी फिल्में अब साफ सुथरा होती है, इसमें उतनी अश्लीलता नहीं होती जितने की वर्तमान में भोजपुरी एल्बमों में होती है। सबसे ज्यादा नुकसान एल्बम वाले लोगों ने ही किया है। उन्होंने कहा कि उन लोगों को इस पर विचार करना चाहिए और अश्लीलता को रोकना चाहिए। सीएम नीतीश ने भीम संसद रथ को हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। आज यानी कि 10 अक्टूबर को बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा एक अने मार्ग से भीम संसद रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। बता दें कि भीम संसद रथ के माध्यम से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी एवं बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी के आदर्श विचार एवं उनके द्वारा दिए गए कार्यों से लोगों को अवगत कराने का काम किया जाएगा। बता दें कि इस अवसर पर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन मंत्री सुनील कुमार, अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण मंत्री रत्नेश सदा, जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा, पूर्व मंत्री संतोष कुमार निराला, पूर्व विधायक अरुण मांझी, बिहार राज्य नागरिक परिषद के पूर्व महासचिव अरविंद कुमार सहित अन्य राजनीतिक एवं सामाजिक कार्यकर्ता उपस्थित रहे। Shubman Gill के बैकअप के तौर पर इन खिलाड़ी को टीम में किया जा सकता है शामिल। इन दिनों भारतीय टीम के युवा सलामी बल्लेबाज Shubman Gill Dengue से पीड़ित हैं, जिस वजह से वह विश्व कप 2023 के मैचों में भी शामिल नहीं हो पा रहे हैं। इसी बीच अब यह खबर सामने आई है कि टीम मैनेजमेंट के द्वारा Shubman Gill की जगह बाएं हाथ युवा सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और एशियन गेम्स 2023 में भारत को गोल्ड मेडल दिलाने वाले ऋतुराज गायकवाड़ को टीम में शामिल किया जा सकता है। दरअसल गिल 14 अक्टूबर को पाकिस्तान के खिलाफ खेले जाने वाले मैच से भी बाहर हो सकते हैं। वहीं इससे पहले वह ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले गए मैच में भी शामिल नहीं हो पाए थे, जिसमें टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराकर अपने नाम जीत दर्ज की थी।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव सात चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव चार चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव छह एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है भान प्रकाश मौर्य, नंद कुमार सिंह, गोनर शर्मा, रंगीला भान प्रकाश, अनवर करीम खान, विनय मोहम्मद अफजल मंसूरी, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सकीर हुसैन, धनंजय कुमार, आलोक प्रियदर्शी, सदुल्लाह पलवी, उमेश ऋषिदेव, Nitish Kumar. इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Shubman Gill के बैकअप के तौर पर यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ में से किसका चयन किया जाना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।